शहर में बाढ़ग्रस्त स्थिति के बाद प्रशासन मानव नूतनीकरण के लिए लीपापोती करता रहा, लेकिन उच्च न्यायालय की जनहित याचिका के बाद थोड़ा बहुत काम तो किया गया, लेकिन अफसर अंबाझरी के आगे काम ही नहीं कर रहे हैं, जो चिंता का विषय है। सिटी में बाढ़ के कारण उत्पन्न त्रासदी पर मरहम लगाने के लिए पहले तो प्रशासन की ओर से लीपापोती होती रही, किंतु हाईकोर्ट में जनहित याचिका पहुंचते ही विभागों को हरकत में आना पड़ गया। हाईकोर्ट की ओर से निरंतर चिंता और कई बार फटकार लगाने के बाद किसी तरह अंबाझरी तालाब में गेट लगाने का टेंडर जारी किया गया, लेकिन अब विभाग अंबाझरी से आगे ही नहीं बढ़ रहा है। इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि अंबाझरी के ओवरफ्लो पॉइंट पर स्थित स्वामी विवेकानंद स्मारक से पानी में अवरोध होने की आपत्ति दर्ज की गई, जिससे इसे भी हटाना है। मनपा की कार्यप्रणाली इस तरह की है कि न तो इसे हटाया गया और न ही नाग नदी पर बने सीमेंट के स्लैब को हटाने का काम शुरू किया गया। पूरी कार्यप्रणाली को देखा जाए तो ऐसा लगता है कि जब तक हाईकोर्ट की ओर से आदेश नहीं होता तब तक अफसर काम ही नहीं करना चाहते हैं। उल्लेखनीय है कि सिटी में बाढ़ के कारणों का पता लगाकर उनका निवारण के लिए राज्य सरकार की ओर से विभागीय आयुक्त की अध्यक्षता में हाई लेवल कमेटी का गठन किया गया है। जिस समय हाई कोर्ट में जनहित याचिका पर सुनवाई तय रहती है, उसके कुछ दिन पहले समिति की बैठक होती है, जिसमें लिए गए फैसलों की जानकारी भर हाई कोर्ट को दी जाती है, किंतु वास्तविक रूप में धरातल पर किसी तरह का क्रियान्वयन नहीं होता है। कार्यप्रणाली इस तरह की है कि जब हाईकोर्ट की ओर से वास्तविक कार्य के लिए पूछा जाए तो फिर अब तक हुए कार्यों का लेखा जोखा अगली सुनवाई को देने का बहाना कर उस वक्त के लिए मसला टाल दिया जाता है। हाईकोर्ट को बताने के लिए बाद में कुछ कार्रवाई करने का दिखावा होता है। इस तरह से अधिकारियों ने सिटी का बंटाधार कर रखा है। बर्डी में संगम चाल के पास नाग नदी से जुड़ने वाले नाले पर कई बड़ी दुकानों का पक्का निर्माण हो चुका है। ठीक नाले के बीच पिलर्स होने के कारण अवरोध बना हुआ है। मनपा और प्रन्यास का आलम यह है कि इस तरह के अवैध निर्माण की जानकारी अधिकारियों को है, लेकिन इसके खिलाफ किसी तरह की कार्रवाई नहीं हो रही है। कुछ दुकानों को लेकर हाईकोर्ट में चली न्यायिक लड़ाई के बाद अदालत ने भी अवैध निर्माण के खिलाफ कार्रवाई को हरी झंडी प्रदान कर दी, फिर भी बुलडोजर शांत है। इसी तरह की अफसरशाही और अन्य कारणों से सिटी का सत्यानाश होता जा रहा है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।